भारत में GDP की ग्रोथ रेट हमेशा खबरों में रहती है इसकी कमी और बेशी पर खूब राजनीती भी होती है आमतोर पर भारत में GDP ग्रोथ रेट 6-10 प्रतीशत के बीच रहती है क्या यह मुम्किन है कि किसी देश का ग्रोथ रेट 86 प्रतीशत हो जाए जी हाँ एक देश ऐसा भी है जिसका ग्रोथ रेट 86 प्रतीशत होने वाला है दिखाते हैं आपको इस रिपोर्ट में दक्षिन अमेरिका के सबसे छोटे और गरीब देशों में से एक है गुयाना आएमेफ की प्रोजेक्शन के मताबिक अगले साल यह गरीब देश अमीर देश बन जाएगा उसके जीडिपी में जबरदस्त उच्छाल की उमीद की जा रही है आएमेफ का मानना है कि 2020 में गोयाना की जीडिपी का विकास दर 86 पीसद ही हो जाएगा जो अभी 4.4 पीसद है भले ही गोयाना एक छोटा देश है इसकी आबादी 7-8 लाग के करीब है लेकिन फिर भी इतनी बड़ी उपलब्दी है जो किसी चमतकार से कम नहीं अभी एक नजर इस देश पर भी डाल लेते हैं गोयाना की आबादी 2016 में 7,8,000 के खरीब थी ब्राजील, सुरीनाम और वेन वी सदी में भारत से गए गिर्मिटिया मजदूरों की संतान है इनके अलावा 30% के करीब अफरीकी मूल के लोग है जो गुलामी प्रथा के समय वहां गए थे 20% लोग मिली जुली नसल के हैं जिन्हें दोगला कहा जाता है बाकी के 10% स्थानिय अमेरेंडियन है अब रही ब बड़ा है इस बात का अंदाजा यू लगाया जा सकता है यह चीन के अगले वर्ष के प्रोजेक्टिट विकासदर से 14 गुना अधिक है और अमेरिका के विकासदर से 40 गुना अधिक है आपके मन में सवाल उठ रहा होगा कि IMF ने यह प्रोजेक्शन क्यों दिया तो इसका गुयाना में 4900 बेरल होगा अभी इस देश में पेट्रोलियम के खोज पूरी तरह से मुकमल नहीं हुई है और ऐसी उमीद की जा रही है कि यह पेट्रोलियम के और भी भंडार मौजूद है गुयाना दक्षिन अमेरिका का एक मात्र अंग्रेजी भाशी देश है पिछले कई दशकों से यह देश आंतर एक उतल पुतल और नसली हिंसा का शिकार रहे चुका है लेकिन अब लगता है कि इस देश के दिन ना केवल फिरने वाले हैं बलकि प्रतिव्यक्ति आये के मामले यह दुनिया के विक्से देशों की श्रेणी में आने वाला है इसी तरह के खबरे में आपके लिए लाती रहूंगी तब तक के लिए बने रहे हमारे साथ अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करे हमारे चानल को सब्सक्राइब करे और हाँ बेल आइकन दबाना ना भूले ताकि आप तक हमारे वीडियो अक नोटिफिकेशन पहुचती रहे आप अपना सुधाब हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं हमारे साथ चुर्णे के लिए शुक्रिया